तो दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे ceiling fan के मोटर में कुछ खराबी आ जाता है, जैसे कि बैरिंग का ख़राब हो जाना, कॉइल का ख़राब हो जाना या ऑयल का सूख जाना। तो दोस्तों इसके लिए हम मोटर को ओपन करते हैं और उसके problem को सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों जब हम मोटर को फिट करके उसे घुमाकर या सप्लाई देकर देखते हैं तो मोटर इस तरह से जाम होने लगता है या rotor Stetor के साथ चिपकने लगता है। तो दोस्तों इस video में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि मोटर को ठीक कर लेने के बावजूद, मोटर को फिट करने के बाद ऐसा problem क्यों देखने को मिलता है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलो तो video को स्टार्ट करता हूँ फटाक से। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि ceiling fan motor को फिट करने के बाद jaam problem या चिपकने वाली problem देखने को क्यों मिलता है। तो दोस्तों इसका कारण आप खुद होते हैं। दोस्तों मेरे कहने का मतलब यह है कि आप सब चीज़ ठीक कर लेने के बाद इसका फिटिंग सही से नहीं कर पाते, जिस कारण से इसमें ऐसा problem देखने को मिलता है। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इसकी problem को सॉल्व करने के लिए आपको मोटर को ओपन करना है। ठीक है, तो चलिए इसको मोटर को ओपन कर लेते हैं और सबसे पहले आपको क्या देखना है, इसका स्प्रिंग को चेक करना है, लगा है कि नहीं लगा है, क्योंकि कई बार हम भूल जाते हैं, उसे ऐसे ही लगा देते हैं। तो उसके बाद आपको इसका जो रोड है उसे भी आपको चेक कर लेना है, सही से लगा है कि नहीं लगा। अगर सही से नहीं लगा तो आपको सही से लगा लेना है। ठीक है, और इसके बाद आपको फिटिंग करना है। तो फिटिंग कैसे करना है आप यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। दोस्तों आप क्या करते हैं, जैसे कि हम पहले मोटर को फिट करते हैं, अगर इसमें jaam problem आ रहा है फिट करने के बाद तो आपको क्या करना है, मोटर को ओपन करना है और ऊपर नीचे का जो होल है उसे आपको खिसका देना है, यानी कि होल को चेंज करना है कुछ इस तरह से। तो उसके बाद आपको यही तरीका बार बार अपनाना है। फिर जाम हो रहा है तो फिर आपको मोटर को खोलकर फिर जगह को खिसका देना है, होल को खिसका देना है, क्योंकि कई बार हम मोटर को ओपन करते हैं तो इस तरह से उठाकर ओपन करते हैं, जिससे कि कैप का कोई एक हिस्सा डैमेज हो जाता है और उसी जगह पे हम दोबारा उसको लगाते हैं तो वह सही से नहीं लग पाता। तो इसलिए आपको होल को चेंज कर करके आपको लगाना है, फिट करके देखना है कि सही से फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो चलिए हम इसको यहाँ पर फिट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको हाथों की सहायता से ही स्क्रू को लगाना है। आपको जिस जिससे जैसे कि इसमें तीन स्क्रू है तो तीन स्क्रू को हाथों से ही लगाना है आपको। बाद उसके बाद आपको यहाँ पर आपको टाइट नहीं करना है, आपको हल्की सी यहाँ पर लगाना है। उसके बाद दूसरे स्क्रू को हल्के से लगाना है, आपको टाइट नहीं करना है यहाँ पर, ठीक है। आपको बारी बारी से हल्के हल्के टाइट करना है। तो इस तरह से आपको लगाना है। उसके बाद आपको इसका जो रोटर है, स्टेटर है, उसे आपको घुमाकर देख लेना है कि फ्री घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसका जो स्टेटर है वह फ्री घूम रहा है, तो यहाँ पर आपको चेक कर लेना, ठीक है। अगर फ्री नहीं घूम रहा है तो आप कोई भी एक नट को ढीला करके या किसी नट को टाइट करके इस तरह से आपको समझ कर इसको फिटिंग करना है, ठीक है। तो उसके बाद आपको बारी बारी से एक एक नट करते हुए आपको टाइट करते जाना है। आपको एक ही साथ में एक ही नट को टाइट नहीं करना है। तो इस तरह से हमने टाइट कर दिया, आप घुमा कर देखना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ अच्छे से फ्री घूम रहा है। और अगर आपको लग रहा है कि इसमें स्टेटर के साथ रोटर फंस रहा है तो आपको फिर से खोलना है और होल को चेंज करना है, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ फ्री घूम रहा है, जैसे कि हमने पहले दिखाया उसमें अटक रहा था, मगर यहाँ पर अटक नहीं रहा है, यानी कि इसका जो problem था वह सॉल्व हो चुका है। तो ठीक इसी प्रकार से आपको इसका जो problem उसे सॉल्व कर लेना है।